हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में Types of Financial Derivatives में Option डेरिवेटिव या Option कॉन्ट्रैक्ट्स को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Option contract क्या होता है? देखिए, Option contract में वन साइडेड कॉन्ट्रैक्ट इसे कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे एक ही पार्टी को बेनिफिट मिलता है। एक्चुअली ये कॉन्ट्रैक्ट है तो दो पार्टीज़ के बीच में होगा, लेकिन इसे वन साइडेड कॉन्ट्रैक्ट इसलिए कहता है क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट पर्टिकुलरली किसी एक पर्सन के लिए फ़ायदे में हुआ है। इस कॉन्ट्रैक्ट के एग्जीक्यूट करने से या इस कॉन्ट्रैक्ट के कंप्लीट होने से फ़ायदा सिर्फ किसी एक भी पार्टी को होगा जिसने इस Option को लिया होगा, तो इसीलिए इसे वन साइडेड कॉन्ट्रैक्ट भी कहा जाता है, राइट। तो Option बेसिकली टू टाइप से होते हैं, Call and Put Option. अगर हम बात Options की एग्जैक्टली समझते हैं तो ये नाम समझ में आ रहा Option, मतलब आपके पास Option है। Option किस चीज़ का? ये कॉन्ट्रैक्ट है, तो Option किस चीज़ का है कि आप इस कॉन्ट्रैक्ट में जो भी बातें कही गई हैं वो कंप्लीट करो या ना करो, तो ये इस चीज़ का आपके पास Option है अगर आपने ये Option लिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या होता है कि दो चीज़ें Option में की जाएँगी, या तो बाई किया जाएगा या तो सेल किया जाएगा। तो यहाँ पे Option contract के अंदर हम राइट परचेज करते हैं, है ना। राइट परचेज करने का मतलब पावर परचेज करना। अब पावर किस चीज़ की परचेज कर रहे हैं? पावर परचेज कर रहे हैं कि अगर मेरी मर्जी हुई तो मैं बाय करूँगी कोई चीज़, और अगर मर्जी नहीं हुई तो मैं बाय नहीं करूँगी। ये एक पावर हो गई। दूसरी पावर, अगर मैं चाहूँ तो पावर है मेरे पास, मैं चाहूँगी तो सेल करूँगी या मैं नहीं चाहूँगी तो सेल नहीं करूँगी, ये दूसरी हो गई। इसी को बोलते हैं कॉल या पुट। अगर मैंने ये राइट परचेज किया कि मैं चाहूँ तो बाय करूँ या चाहूँ तो ना बाय करूँ, मतलब मेरे पास Option है कि मैं बाय का राइट एक्सरसाइज करना चाहती हूँ या बाय का राइट एक्सरसाइज नहीं करना चाहती हूँ, तो इसे कहते हैं call option, right. Similarly put option का क्या हो गया, अगर मैंने ये Option चूज़ किया, मतलब मैंने ये कॉन्ट्रैक्ट किया कि मैं ये राइट परचेज करना चाहती हूँ कि जब मैं चाहूँ तो सेल कर लूँ, और अगर मैं चाहूँ तो मैं सेल करने से डिनाई कर दूँ कि मुझे सेल करना ही नहीं है, तो मैं राइट टू सेल का जो Option लेती हूँ तो उसे कहते हैं Put Option, ठीक है। तो बेसिकली ये दो होते हैं call and put option. Option contract बहुत ही सिंपल है, यहाँ पे दो पार्टीज़ का कॉन्ट्रैक्ट होगा लेकिन फ़ायदा सिर्फ एक पार्टी को पड़ेगा। इस कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है कि जो, अ, बायर होता है, मतलब जो Option contract में इन्वॉल्व हो रहा है, दो पार्टीज इन्वॉल्व हो रही हैं तो एक पार्टीज बायर कहलाती है, मेन वही पार्टी है क्योंकि यहाँ तो एक वन साइडेड कॉन्ट्रैक्ट है तो बेसिकली एक पार्टी ही इंपॉर्टेंट है। तो ये जो पार्टी होती है वो क्या करती है, वो Option परचेज करती है। राइट Option परचेज करने का मतलब राइट को परचेज करना, राइट परचेज कर रही है। अब राइट दो चीज़ की परचेज होती है, या तो बाय करने की राइट या तो सेल करने की राइट। तो वो बाय राइट खरीदेगी तो उसको कहेंगे हम कॉल, मतलब Call Option या बायर ऑफ Call Option. और अगर उसने राइट परचेज की सेल की तो उसे हम कहेंगे buyer of a put option, ठीक है। तो ये मेनली Option contract में होता है।
राइट। अब बात करते हैं Call Option या Put Option की होती क्या है एग्जैक्टली। देखिए, call gives the buyer the right but not the obligation to buy a given quantity of underlying assets at a given price on or before a given future date. जैसे हमने पहले डेरिवेटिव के कॉन्ट्रैक्ट्स को डील किया है, Forward and Future कॉन्ट्रैक्ट्स को, जहाँ पे हमने देखा है कि हम आज ही फिक्स कर ले रहे हैं प्राइस कि फ्यूचर में हम क्या पेमेंट करेंगे, है ना, और फ्यूचर में वो फिर जब डेट आती है तो हम उस डेट को वो काम कंप्लीट करते हैं। यही हमने देखा है Forward and Future में, मेनली रिस्क को डेविएट करने के लिए, रिस्क को मिटिगेट करने के लिए। तो Option contract भी सिमिलरली है, वो भी रिस्क को रिड्यूस करने के प्रॉस्पेक्ट से ही किया गया है। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, आपका जो कॉल है, जिसने Call Option को बाय किया, इस कॉन्ट्रैक्ट में इन्वॉल्व हुआ, वो क्या बाय करता है, राइट, बायर दी राइट, वो राइट का बायर हुआ। और इस, इसमें क्या होगा कि वो राइट किस चीज़ का बायर कर रहा है, बाय का राइट, ऑब्लिगेशन नहीं, उसकी जिम्मेदारी नहीं कि उसे खरीदना ही खरीदना है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन गई, नहीं मेरे पास राइट है, मैं चाहूँ तो एक्सरसाइज करूँ, चाहूँ तो नहीं करूँ। किस चीज़ की राइट, कि पर्टिकुलरली जिस मैटर, जो भी अंडरलाइंग एसेट्स होगा उसको बाय करना, ना बाय करना, उस प्राइस पे बाय करना, इस पूरे का राइट जो होता है ये बायर के पास, Call Option के बायर के पास हो जाता है, ठीक है। सिमिलरली अगर बात करते हैं हम Put Option की, जो कि नेक्स्ट है, तो Put Option gives the buyer the right. अब यहाँ पे भी जो Put Option ले रहा है बायर, उसके पास एक राइट आने वाला है। किस चीज़ का right, oblige-, not obligation to sell. यहाँ पे ऑब्लिगेशन नहीं होगी सेल करने की, वो बाय कर रहा है सेल करने का राइट, कि अगर वो चाहेगा तो सेल करेगा पर्टिकुलर क्वांटिटी को, पर्टिकुलर प्राइस पे, पर्टिकुलर डेट पे, और अगर चाहेगा तो वो सेल नहीं करेगा। ये कहते हैं हमने Put Option लिया, ठीक है। तो Put Option हो या Call Option हो, दोनों के बायर एंड सेलर अवेलेबल होते हैं, बायर भी होते हैं, सेलर भी होते हैं। बिल्कुल कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। एक Example से अगर हम इस बात को समझते हैं तो ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। हम प्रैक्टिकल Example में देखते हैं। तो जैसे सपोज करिए कि मिस्टर एक है, पर्सन है, उनको एक ज़मीन खरीदनी है, ठीक है। तो उन्होंने ज़मीन सोचा खरीदने के लिए, पर उन्होंने सोचा कि ऐसी जगह ज़मीन खरीदे जहाँ से फ्यूचर में जिस ज़मीन की प्राइसेस बढ़ने वाली हों, ठीक है। तो अब उनको गवर्नमेंट का थोड़ा आइडिया था और उनको पता है कि गवर्नमेंट नियर फ्यूचर में एक फैक्ट्री वहाँ पे प्लांट करने वाली है किसी पर्टिकुलर एरिया में। तो वो समझ रहे हैं कि वहाँ पे कुछ महीनों में, कुछ दिनों में वहाँ पे एक फैक्ट्री प्लांट होगी, तो वहाँ की प्रॉपर्टीज़ की, आसपास की सारी प्रॉपर्टीज़ की वैल्यूज़ बढ़ने वाली हैं। तो वो चाह रहे हैं कि वहाँ की प्रॉपर्टीज़ आज वो ख़रीद लें आज के रेट पे, क्योंकि जैसे वो प्रोजेक्ट पास हो जाएगा उस प्रॉपर्टी के दाम बढ़ जाएँगे। तो वो सोच रहे हैं आज वो प्रॉपर्टी खरीद लें और ख़रीदने के बाद जैसे ही प्रोजेक्ट पास होगा उस प्रॉपर्टी को सेल करके प्रॉफिट कमा लेंगे, ऐसा मिस्टर ए सोच रहे हैं। लेकिन इसी के साथ उन्हें एक डाउट भी है, अनसर्टेनिटी है ना, क्योंकि डेरिवेटिव अनसर्टेनिटी को ख़त्म करता है। अनसर्टेनिटी उनको किस बात की है, उनको इस बात की है कि कल को अगर गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट पास नहीं हुआ और प्रॉपर्टी की वैल्यू नहीं बढ़ी तो कोई फ़ायदा नहीं मेरा उस चीज़ को इन्वॉल्व होने का। तो ये इस चीज़ के डाउट में है। तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने Option contract के पास गए, मतलब उन्होंने क्या ड्राइव किया option contract को। अब option contract के अंदर उन्होंने कौन सा option लिया होगा, Call option या put option? तो उन्होंने लिया है Call option. क्यों? क्योंकि वो बाय करना चाह रहे हैं, प्रॉपर्टी को खरीदना चाह रहे हैं, लेकिन वो अनसर्टेन है कि कल को प्राइस नहीं बढ़ी और वो खरीद लिए तो वो तो नुकसान में हो जाएंगे। तो उन्होंने बाय करने के राइट को परचेज कर लिया। राइट option contract में सिर्फ राइट को परचेज कर रहे हैं, पावर। तो उन्होंने बाय करने के पावर को, बाय करने के राइट को खरीदा, Call option को लिया। तो मिस्टर ए ने Call option को लिया, क्या कहा कि, अम, पार्टी जो दूसरी पार्टी है वो मिस्टर बी हैं, वो अपनी प्रॉपर्टी, उनसे बात हो रही है, वो प्रॉपर्टी सेल कर देंगे। तो उनसे बात करके उन्होंने कहा कि हम Call option में जाते हैं, मैं आपको कुछ टोकन अमाउंट पे कर देता हूँ और पाँच महीने बाद ये प्रॉपर्टी मैं ख़रीदूँगा। आज मैं कुछ टोकन अमाउंट दे रहा हूँ और पाँच महीने बाद मैं ये प्रॉपर्टी आपसे परचेज़ करूँगा और प्राइस आज ही फिक्स हो गई। आज के रेट के हिसाब से जो मार्केट का प्राइस था, मान लीजिए हम कहते हैं पचास लाख प्राइस था, तो आज के मार्केट के हिसाब से ए और बी दोनों रेडी हो गए। बी ने कहा ठीक है, मैं पाँच साल बाद आपको पेमेंट, आपको प्रॉपर्टी डिलीवर कर दूंगा और आप जो है रिमेनिंग अमाउंट हमें तब दे दीजिएगा। और इन्होंने पचास लाख पे मान लीजिए एक लाख का टोकन मनी दे के option contract ले लिया, मतलब राइट टू बाय खरीद लिया। अब पाँच महीने बाद दो ही चीज़ होने वाली है, या प्रोजेक्ट पास हो जाएगा या प्रोजेक्ट पास नहीं होगा। सपोज़ करिए कि प्रोजेक्ट पास हो गया, तब प्राइसेस पाँच महीने बाद तो बढ़ गई, प्रोजेक्ट जैसे पास होगा प्राइसेस बढ़ गई होंगी। अब इस केस में मिस्टर ए के पास तो राइट है कि अब वो खरीदेंगे आपकी प्रॉपर्टी और पचास लाख में ही खरीदेंगे, आप मना नहीं कर सकते हो। मिस्टर बी के पास ऑब्लिगेशन हो गई, वो देख रहे हो उनकी प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ चुकी है अब, है ना, लेकिन अब उनके पास क्या है, उनको तो उन्होंने option contract ले रखा है, तो उनकी तो ऑब्लिगेशन बन गई कि उनको पचास लाख में उसे सेल करना पड़ेगा। तो अब क्या हो गया, इन्होंने अपना पावर एक्सरसाइज कर, राइट टू बाय एक्सरसाइज कर लिया, Call option को अचीव किया, उन्होंने बाय किया। अब वो पचास लाख में उस प्रॉपर्टी को खरीद लिए तो उनका फ़ायदा हो गया, लेकिन मिस्टर बी तो नुकसान में रहे। इसीलिए कहते हैं वन साइडेड कॉन्ट्रैक्ट, एक लोगों का फ़ायदे की बात हो रही है यहाँ पे। अब सेकंड सिनेरियो, प्रोजेक्ट पास नहीं हुआ, प्रोजेक्ट पास नहीं हुआ तो प्रॉपर्टी की वैल्यू तो कम हो गई। जो प्रॉपर्टी की वैल्यू उस टाइम सर्कुलेट थोड़ा बढ़ा रहा है या हल्का सा जो भी लग रहा था, अब प्रॉपर्टी की वैल्यू में कोई चेंजेस नहीं आए, या बाद में कुछ ऐसा हुआ कि प्लान कैंसिल हुआ या प्रोजेक्ट कैंसिल हुआ, इसी चक्कर में प्रॉपर्टी की वैल्यू और डिक्रीज़ हो गई। ऐसा पता चला कि इस प्रॉपर्टी में प्रोजेक्ट पास होने में तो नहीं पास हुआ, तो जो रेट नॉर्मल चला था उससे भी प्रॉपर्टी की वैल्यू डिक्रीज़ हो गई। अब यहाँ पे क्या हुआ, अगर इन्होंने मिस्टर ए ने राइट नहीं खरीदा होता तो अब तो इनको पाँच महीने के बाद एक कॉन्ट्रैक्ट किया था, अब इनको पचास लाख में वो खरीदना होता, अब चाहे प्राइस कम हो गई तो क्या उनको खरीदना पड़ता। लेकिन इन्होंने तो क्या खरीदा था, राइट खरीदा था, पावर कि खरीदूँ या ना खरीदूँ मेरी मर्जी है, मतलब Call option खरीदा था। तो इन्होंने क्या कहा, जैसे देखा कि प्रोजेक्ट पास नहीं हुआ तो इन्होंने कहा कि अब मुझे ये option एक्सरसाइज नहीं करना, मेरा राइट था मैं ख़रीदूँ या ना ख़रीदूँ, मैंने दोनों राइट खरीदा था, तो अब मैं ये वाला राइट एक्सरसाइज करने वाला हूँ कि मैं नहीं खरीदूँगा प्रॉपर्टी।
तो अब इससे क्या हो गया, मिस्टर बी के लिए फिर नुकसान है। अगर प्रोजेक्ट पास नहीं हुआ, प्रॉपर्टी के वैल्यू कम हो गई, इनको 50 लाख मिल जाने थे लेकिन अब नहीं मिलेंगे, वो प्रॉपर्टी सेल ही नहीं होगी और उनके लिए फिर से नुकसान हो गया। तो यहाँ पे फ़ायदा हर कीमत पे किसी एक ही पार्टी को होगा, वन साइडेड कॉन्ट्रैक्ट है, जिसने कॉन्ट्रैक्ट लिया होगा, जिसने Option बाय किया होगा, प्रॉफिट सिर्फ उसी के हाथ में है, सामने वाली पार्टी के हाथ में नहीं होता है। That is option contract. तो इस सीन में मिस्टर ए जिन्होंने Option खरीदा है, इस, इस पूरे सिनेरियो को कहते हैं कि Call Option। हमने क्या बाय किया, Call Option बाय किया, ठीक है। अब मिस्टर ए जिन्होंने बाय किया था, राइट बाय की थी कि करूँ या ना करूँ, तो इन्हें कहते हैं Call Option बायर। और मिस्टर बी जो सेल कर रहे थे प्रॉपर्टी अपनी, उन्हें कहते हैं option writer, call option writer, है ना, सेलर। तो यहाँ पे जो राइटर है, Option राइटर, उसकी तो ऑब्लिगेशन है, मिस्टर बी की तो ऑब्लिगेशन है, पर मिस्टर ए जो Call Option के कॉल बायर हैं, उनके पास क्या है, Call Option बायर, इनके पास कोई ऑब्लिगेशन, इनके पास राइट है, ठीक है। जो टोकन मनी मिस्टर ए ने दिया वो Option प्राइस हो गई, ठीक है, वो Option खरीदने के लिए प्राइस पेमेंट करनी पड़ी। हाँ, मिस्टर बी वो Option प्राइस रख सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। That is all about option contracts. इसी तरीके से सेल का होता है, put Option होता है। मान लो मैं कोई कंपनी हूँ, Example के लिए मान लीजिए मेरी कंपनी है और या मैं कहती हूँ मेरी डेयरी फर्म है, और मेरी डेयरी फर्म है और मुझे ये लग रहा है कि पैकेट के मिल्क की वजह से मेरे डेयरी फर्म की प्राइसेस कम हो रही हैं, मतलब लोग कोई ऐसा दूध खरीद ही नहीं रहे हैं। तो मैंने क्या किया, आज ही प्रोजेक्ट कर लिया, आज ही किसी से कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि मैं अपनी, अ, जो डेयरी फार्म है उसको सेल कर दूँगी। अब डेयरी फार्म सा-, सेल तो कर दूँगी, लेकिन मुझे साथ में ये भी डाउट है कि हो सकता है लोगों को पैकेट मिल्क पसंद ही ना आया और मेरा फिर से परचेज होने लग जाए, मैं अनसर्टेनिटी में आ गई। तो मैंने क्या ले लिया, Option। Option कौन सा लूँगी, put option, right to sell. मैं सेल करना चाहूँ तो करूँगी, सेल नहीं करना चाहूँ तो नहीं करूँगी। तो मैंने एक बायर को ढूंढा और बोला कि मैं Option contract में हूँ और मैं सेल करने का राइट ले रही हूँ, और आप चाहूँगी तो सेल करूँगी, चाहूँगी तो नहीं सेल करूँगी। इस तरह से मैंने ले लिया। तो आज ही डेयरी फर्म की प्राइसेस फिक्स हो गई। अब वो चाहे तो राइट को एक्सरसाइज करे, चाहे तो ना करें। यही होता है Call Option और put Option. तो Call Option के भी बायर और सेलर दोनों अवेलेबल होते हैं, put Option के भी बायर एंड सेलर दोनों अवेलेबल होते हैं। That is all about option contract, right. Similarly the second is one swap. देखिए Swap का मतलब क्या होता है, एक्सचेंज करना। Swap का मतलब होता है एक्सचेंज करना, राइट। तो जो Swap, Swap होता है ये एग्रीमेंट होता है दो काउंटर पार्टीज के अन-, बीच में, दो पार्टीज यहाँ पे रहेंगी। और एक्सचेंज किसका हो रहा है, कैश फ्लो का एक्सचेंज होता है, पैसों का एक्सचेंज हो रहा है, नेट कैश, जैसे आप कहते हैं नेट कैश का एडजस्टमेंट करना, वैसा कुछ यहाँ पे होता है Swap कॉन्ट्रैक्ट में। और ये, अ, क्या होता है कि the exchange of cash flows on specific days, dates based on the terms of the contract entered into, जिस भी कॉन्ट्रैक्ट में वो एंटर्ड हुए हैं उसमें पर्टिकुलर डेट पे और टर्म्स कंडीशंस के अकॉर्डिंग उस कैश फ्लोज का एक्सचेंज होता है। ये एक तरीके से एक प्राइवेट एग्रीमेंट होता है दो पार्टीज़ के बीच में, और ये एक कहा जाता है कि Forward कॉन्ट्रैक्ट का ही पोर्टफोलियो है। बेसिकली अगर देखा जाए तो Swap कॉन्ट्रैक्ट में कैसे होता है, जैसे सपोज करिए आपको कुछ चाहिए था और मुझे कुछ चाहिए था, ठीक है, जो मुझे चाहिए वो आपके पास है और आपको जो चाहिए वो मेरे पास है। लाइक बार्टर सिस्टम जैसे पहले होता था, सिमिलरली Swap है। तो हमने क्या किया, बार्टर सिस्टम की तरह एक्सचेंज कर लिया। आप वाली चीज़ हमने ले ली और हमारी वाली चीज़ आपने ले ली। यही Swap में होता है, इसके अलावा कुछ नहीं होता है। तो दो तरीके से होते हैं, एक होता है आपका Interest Rate Swap, एक होता है Currency Swap। Interest Rate Swap में involve swapping only the interest related cash flows between the parties in the same currency. For example, जैसे मैंने एक लोन लिया है और मैंने जो लोन लिया है वो मैंने फ्लक्चुएटिंग रेट से लिया है और सामने वाली पार्टी एक है, सामने वाली कंपनी, कंपनी ए ने फिक्स रेट फ्लक्चुएटिंग रेट पे लिया और कंपनी बी ने जो लोन लिया वो फिक्स रेट पे लोन ले लिया है। ठीक है, उनका लोन का रेट बारह परसेंट है और फिक्स वालों का कंपनी बी का, और मेरा जो फ्लक्चुएटिंग रेट है तो वो क्या है कि जो भी रेट चल रहा होगा, मान लीजिए लिबोर या मिबोर हम कह सकते हैं, लिबोर जैसे London inter bank offer rate हो गया, मिबोर आपका मुंबई का हो गया, जो बैंकों के बीच लेन देन के लिए रेट चलता है वो, वो तय होता है मिबोर या लिबोर। तो मान लीजिए मिबोर प्लस टू परसेंट हो गया या लिबोर प्लस टू परसेंट हो गया, मतलब दो तो फिक्स है और बाकी जो लिबोर या मिबोर का रेट वेरी करेगा उसके हिसाब से, मान लीजिए वो पाँच परसेंट लिबोर चल रहा है तो five plus two seven percent का रेट मेरा हो गया कंट्री ए का, और कंट्री बी का अपना ट्वेल्व परसेंट का रेट हो गया। अब कंट्री बी चाहती है कि वो फ्लक्चुएटिंग में आए, उसको लगता है कि फ्लक्चुएटिंग में फ़ायदा है, और कंट्री ए को लगता है कि फिक्स्ड में फ़ायदा है, कल को ये भी बारह परसेंट हो गया तो बारह प्लस दो परसेंट चौदह परसेंट चला जाएगा। तो इस तरह से हमें लग रहा है कि इंटरेस्ट रेट में वेरिएशन, हम कुछ मान रहे हैं वो कुछ मान रहे हैं। हमें चाहिए फिक्स जो कि उन बी के पास है और बी को चाहिए फ्लक्चुएटिंग जो कि ए के पास है। सो ये क्या कहते हैं, अपने इंटरेस्ट रेट को Swap कर लेते हैं, आपस में डील कर लेते हैं कि मैं आपको फ्लक्चुएटिंग इतने का दे दूंगा, मैं आपको फिक्स इतने का दे दूंगा। इस हिसाब से इंटरेस्ट रेट का हर साल एडजस्टमेंट होता रहता है। That is all about swapping. ठीक है, Currency Swap भी सिमिलरली होता है। यहाँ पे होता है प्रिंसिपल और इंटरेस्ट जो होता है दोनों होगा, वहाँ पे सिर्फ क्या होगा, इंटरेस्ट का Swap होगा, जो भी करेंसी का इंटरेस्ट रेट होगा उसके बीच में स्वैपिंग होता है, वो एक्सचेंज हो रही होगी, उतने का फ्लो एडजस्ट किया जाता है। और यहाँ पे दोनों होता है। ठीक है, जो भी दो करेंसीज होंगी, डिफरेंट करेंसीज, उनके बीच में Swap होगा, जितना भी रेट होगा, जितना भी पूरा एक्सचेंज की वैल्यू आएगी वो पूरी एक्सचेंज होगी। तो Interest Rate Swap and currency rate currency Swap. I hope आपको थोड़ी बहुत क्लियर हुई होगी, बेसिक क्लियर हुआ होगा। फिर जब डिटेल में हम Option and Swap पे जाएंगे तो हम इसे और अच्छे से क्लियर किए करेंगे। तो wish you all the best, thank you so much.